Let's do question number 2 of exercise 4B that is integer question number 2 is filling in the blanks हमें filling in the blanks करने है first part is minus 3 plus minus 9 देखिए first part लिख लेते हैं minus 3 plus minus 9 मैंने आपको रूल बताये थे दुबारा बता रही हूँ मैंने आपको रूल बताये थे दुबारा बता रही हूँ opposite sign आपस में multiply होते हैं तो minus ही आता है देखिए जैसे minus into plus is minus plus into minus is minus और same sign अगर आपस में multiply होते हैं like minus into minus हो या plus into plus हो answer हमेशा plus में ही आता है यह हमेशा याद रखिएगा यह आपको lifelong काम आएगा यह concept कभी मत भूलेगा अब देखिए minus 3 तो as it is आएगा लेकिन plus की multiply bracket का मतलब multiply plus into minus plus into minus is minus यह मैं आपको last chapter में भी बता चुकी हो तो minus 3 plus minus minus 9 अब एक और important बात जब भी दोनो signs same होते हैं तो आपस में add हो जाती है values और sign जो दोनों के हैं वही लगता है तो like यहाँ पर minus का sign है तो minus दोनों में sign था तो minus कही लगा अब आपस में add हो जाएंगी values तो 9 plus 3 is 12 जब भी same sign होते हैं दोनों digit के आपस में add हो जाती है और sign जो दोनों के हैं same वही लगता है let's do next part next part is minus 7 plus minus 8 तो second आगया हमारा minus 7 plus minus 8 तो यह कितना आएगा देखें minus 7 के बाहर यहाँ पर कुछ नहीं है प्लस ही माना जाएगा plus minus minus 7 again plus minus minus 8 तो दोनों sign minus के हैं तो minus लगया और 7 और 8 आपस में plus हो जाए तो आगया 15 तो यह आगया minus 15 तो first one is minus 12 next one is minus 15 let's do third part now third part is minus 9 plus 16 third part आगया हमारा minus 9 plus 16 तो यह कैसे करेंगे देखिए minus के बाहर कुछ नहीं है तो that means plus होता है तो same sign आगया minus 9 अब 16 के साथ कुछ नहीं है तो plus ही है दोनो sign plus के हैं तो plus ही आएगा plus का 16 अब आप यहां देखेंगे यहां एक minus की value है एक plus की value यहां कोई bracket नहीं है bracket होता है तो multiply का sign लगते है plus minus यहां multiply नहीं होगा अब जब भी दो different sign होते हैं दो values के तो आपस में subtract हो जाती है digits और sign जो भी बड़ी value होती है उसका लगता है 9 और 16 में से 16 बड़ा होता है तो 16 के साथ हमारा plus है तो plus का sign लगेगा plus का sign लगाने की ज़रुरत नहीं होती लेकिन फिर भी आपको समझाने के लिए लगा रही हूँ 16 में से 9 गया is 7 तो plus का 7 is the answer let's do next part यहां पे 7 आगया plus का next part is minus 13 plus 25 तो fourth part आगया minus 13 plus 25 यहां गया तो 13 minus का है तो बाहर bracket के plus है तो plus minus minus 13 अब plus का 25 दोनों के sign 13 का sign क्या हूँ अब minus का और 25 का sign क्या हूँ अब plus का दोनों sign अलग अलग है multiply नहीं हो रही है यहां पे अगर यह दोनों values आपस में ब्राकेट में होती तो हम multiply मानते तो अब जब आपस में multiply नहीं हो रही है और दोनों opposite sign है तो मैंने आपको बताया था बड़े वाले का sign लगता है अब 25 में से 13 minus कर दीजे तो कितना आया 12 तो 12 is the answer plus का 12 तो यहां आपने लिख दिया 12 अब next is 8 plus minus 17 तो 5th part is 8 plus minus 17 अब brackets open करेंगे तो देखिए 8 तो as it is आजेगा plus minus minus तो 8 minus 17 तो कितना आ गया अब देखिए 17 के 17 बड़ा होता है 8 बड़ा होता है 17 बड़ा होता है sign मत देखिए digit देखिए सिर्फ 17 बड़ा होता है 17 के बाहर काई का sign है minus का तो minus का sign answer में लग जाएगा और आपस में अब subtract हो जाएगे इससे तो 17 में से 8 गया है 9 तो minus 9 is the answer यह concept बहुत important है एक बार और बता देती हूं जिसके साथ जो भी digit सिर्फ digit देखिएगा जो उनसी भी बड़ी होती है उसके साथ जो sign लगा बहुत है वो लगा देते हैं और आपस में दोनों values को subtract कर देते हैं simple इसका concept let's do last part now last part is 2 plus minus 12 तो 6th part is 2 plus minus 12 तो bracket open किया तो यह के आगे 2 अब देखेंगे plus minus minus 12 तो अब देखिए कौन सी digit बड़ी है 2 बड़ा है यह 12 12 बड़ा होता है 12 के साथ क्या लगा होगा है minus तो answer minus में आएगा अब 12 में से हम 2 minus कर देगे तो that is 10 तो minus का 10 is the answer